प्यारे बच्चों नमस्टार लेकर के हम आ गए हैं एक बहतरीन आपका पसंदीदा आपका फैवरेट टॉपिक है रस आज तो रस मिलेगा मिलेगा और रस के साथ आपको दो अंक भी मिलने वाले हैं क्या रस तो मिलेगा साथ में दो अंक भी आपको मिलने वाले हैं अच्छा आप लोगों में दो हिंदी चलती है एक तो सामान हिंदी चलती है और दूसरी चलती है साहित्य हिंदी साहित हिंदी कला वर्ग के विद्यारती पढ़ते हैं और अन्य वर्ग के विद्यारती पढ़ते हैं लेकिन जो सामान है इसमें विज्ञान वर्ग के विद्यारती आते हैं वाणिज्य वर्ग के विद्यारती आते हैं वाणिज्य यानि कामर्स क्रिसी वर्ग के विद्यारती आते हैं, और कुछ ब्यावसाईक सिच्छा वाले भी ब्यावसाईक वर्ग के विद्यारति भी आते हैं, ठीक है? तो सामान हिंदी और साहिटिक हिंदी दोनों का आज का जो क्लास है, ये कमबाइंड है। क्योंकि सब को ये रस पढ़ने हैं, देखो जो आपका बीर रस है, आपका जो स्रिंगार रस है, ठीक है, और जो आपका हाथ से है, और जो करुण रस है, हाथ से है, करुण है, वीर है, और एक शांत रस है, ये आपको पांच रस पढ़ने हैं, ये पांच रस दोनों लोगों क पढ़ने हैं, चाहे आप सामान्नी हिंदी के विद्धारती हो, चाहे आप साहितिक हिंदी के विद्धारती हो, दोनों लोगों को ये पाँच के पाँचो रस जो है, आपको पढ़ने हैं, ठीक है? तो चलिए हम चलते हैं अपने पहले रस पे पहले समझ लेते हैं आखिर रस ह रहे क्या आपके बुक में जो टॉपिक है उसमें लिखा होगा काब वे सौंदर्य के तत्तु जिसमें रस आते हैं छंद आते हैं और अलंकार आते हैं ठीक है जी बिलकुल बहुत सारे बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं अमरिता जी है नितिन जी है वैश्णवी जी है राजन जी है सौरब जी है ठाकूर साहब है आरेन है रोष्णी है और मुर्तजा मलिक जी है रामकुमार जी है रोष्णी विश्वकर्मा है निधी पांडे है अटिटूड है और आरेन आनंद जी है आरेन निशाद जी है रेनूरानी रामकुमार तमाम लोग जुड़े हु और guarantee के साथ आज रस आपको आ जाएंगे, ठीक है, कैसे लिखना है, वो सारी चीजें हम clear करने वाले हैं, समझे, रस आखिर होता क्या है? ये जो रस है ये रस वो रस नहीं है जो गन्ने से निकलता है ये रस वो रस नहीं है जो संत्रे से निकलता है ये रस कहां से निकलता है ये अंतह करण से निकलता है दिल से निकलता है मनो भाव से निकलता है ये रस वहां से निकलता है बिभावा अनुभाव बेविचारी भाव आदी के संयोग से रस की निस्पत्ती होती है अब हम समझेंगे कि भाई स्थाई भाव क्या होते हैं, विभाव क्या होते हैं, अनुभाव क्या होते हैं, आलंबन विभाव क्या होते हैं, उद्दीपन विभाव क्या होते हैं इस पश्टी करण लिखने के काम आता है तमाम बच्चों के इस सवाल है कि सर हम रस लिखते समय इस पश्टी करण लिखेंगे अथवा नहीं तो मैं कहूंगा आप लिख सकते हैं इस पश्टी करण ठीक है परिक्षा में आपका जो सवाल आता है वो आता है कि आप सो उधारण रस की परिभासा लक्षन उधारण सहित लिखिए तो जब आप उधारण लिखेंगे थोड़ा सा इस पस्टी करण भी दे देंगे तो दिक्कत क्या है, कोई दिक्कत नहीं है भाकी आप परिभासा उधारण भी याद कर सकते लेकिन मैं आपर complete आपको पढ़ाऊंगा क्योंकि मैं गुरु हूँ, अधूरा ग्यान आपको नहीं दूँगा, ठीक है, तो ये भरत्मुनी का सूत्र है, कहते हैं कि बिभाव, अनुभाव, एवं बेविचारी भाव, बेविचारी का मतलब होता है, संचारी भाव, आदी के स यूग से रस की निश्पत्ती होती, रस की निश्पत्ती या नहीं उत्पत्ती होती है, अब आप जब भी परिभाशा लिखेगा, तो निश्पत्ती मत लिखेगा, रस की हमेशा निश्पत्ती होती है, उत्पत्ती नहीं होती है, ठीक है, और इस्थाई भाव क्या होते हैं साहरदें, साहरदें मतलब होता है पाठक या दर्शक पाठक या दर्शक के हरदें में जो भाव इस्थाई भाव से विद्यमान रहते हैं उन्हें इस्थाई भाव कहते हैं बड़े शाटकर तरीके से हम समझेंगे जो भाव इस्थाई रूप से विद्यमान रहते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं इस्थाई भाव कहते हैं ठीक ये बात समझ में आई होगी ठीक ज्यादा महात्ता इसकी नहीं है लेकिन असपश्टी करण लिखने के लिए आपको समझना पड़ेगा ठीक है फिर आप देखिएग पिर बिभाव क्या होते हैं बिभाव जिसके कारण रस प्राप्त होता है वो बिभाव होते हैं ठीक है बिभाव दो प्रकार के होते हैं ठीक है कौन-कौन से एक आलंबन बिभाव होता है और दूसरा उद्दीपन बिभाव होता है आलंबन बिभाव का मतलब होता है कि जिस जिसके कारण हरदय में रस उत्पन हो, इस्थाई भाव जागरित हो और आस्त्रे विभाव का मतलब होता है, आस्त्रे आलंबन का मतलब होता है, जिसके दिल में, जिसके हरदय में इस्थाई भाव जगे और जिसके कारण इस्थाई भाव जगेगा, ठीक है, जिसके कारण इस इस्थाई भाव वो क्या हो जाएगा आस्तरे हो जाएगा उद्दीपन इस्थाई भावं को और उद्दीपत करें। रसका उदारण है अब इसमें हम देखेंगे आस्रे कौन है और आलंबन कौन है आस्रे यानि प्रेम जिसके हिर्दय में उत्पन हो रहा है तो प्रेम किसके हिर्दय में उत्पन हो रहा है यहां पर नायक या नाइका के हिर्दय में उत्पन हो रहा है किसके कारण उत्पन मालो तो यहां पर कृष्ण के हिरदय में प्रेमुत्पन हो रहा, तो कृष्ण हो गए आस्रे, क्या हो गए? आस्रे आलंबन, और राधा जिनके कारण, इस्थाई भाव जो स्रिंगार है, रती फूट रही है, प्रेम फूट रहा है, वो हो गई आलंबन, ठीक, क्या हो गई? आलंबन हो गई, और जो वहां का वातावरण है, कहना, नटना, रीजना, मानना, मनाना, यह सब क्या है? यह उद्दीपन विभाव, और उद्दीपन कर रहे हैं प्रेम को, बढ़ा रहे हैं, ठीक, तो यह था, सिम्पल सी बात है, और फिर देखे, अनुभाव क्या होते हैं? अनुभाव होते हैं आस्रय की बाहचेश्टाएं, यानि जैसे आपके अंदर प्रेम उत्पन हुआ, तो आप आँख भी मारेंगे किसी को, तो क्या हो गया? यह क्या हो गया? आप किसी को आँख मारते हैं, तो क्या हुआ? अनुभाव. अब प्रेम आपके अंदर उत्पन हुआ है, आप प्रेम के कारण किसी को आँख मारेंगे, किसी से नजरे मिलाएंगे, तो किसी की तरफ देखके मुस्कराएंगे, तो रोमांच चकता बढ़ेगी, है ना, तो ये क्या होता है, ये होती है, बाहर चेश्टा है, जैसे रोमांच होना, कंपन होना, है ना, स्वेध होना, अब आप अपनी प्रेमिका से मिलने जा रहे हो, अब अचानक से उसका पिता आजाए, तो कंप आएंगे, चंडभर के लिए उठने वाले भाव, संचारी भाव होते हैं, हर स्चपलता, जड़ता, ये तमाम संचारी भाव, जैसे पानी के बुलबले उठते हैं, और चले जाते हैं, 33 होते हैं संचारी भाव, ये तो था इस पश्टिकरण लिखने का जुगाड, अब अब ये क्या है, ये स्रिंगार रस है, क्या है, ये स्रिंगार रस है, महबत में आदमी क्या कर रहा है, गुन-गुना रहा, अब स्रिंगार समझो, स्रिंगार के दो भेद होते हैं, समझो यहाँ पर, जब रती, रती मतलब होता है प्रेम, और रती है एक कामदेओ की पतनी, अब ये जो है आपको परिभासा समझने की आवश्यक्ता है, कि जब रती नामक इस्थाई भाओ, विभाओ, अनुभाओ, बेविचारी भाओं द्वारा पुष्ट होता है तब स्रिंगार रस की निस्पति होती है, जब रती नामक इस्थाई भाओ, अब आपको मास्टर परिभासा बताते हैं, रती और यहाँ पर स्रिंगार, केवल ये बाकी सबकी परिभासा सेम लिख सकते हो, मास्टर परिभासा है, यहां सोक नामक इस्थाई भाव तो यहां स्रिंगार रस लिख दो, यहां उत्साह नामक इस्थाई भाव लिखोगे, तो यहां बीर रस लिख दोगे, तो बीर रस की परिभासा, बाकी अलग-अलग परिभास अच्छा लिखने की कोशिस करोगे उतना ही जबर्दस्त मामला रहेगा आपका ठीक है इसके दो भेद हैं अच्छा जब भी आप स्रिंगार रस लिखो आपको भेद लिखने की आवस्सक्ता नहीं है अगर ये पूछता है कि आप वियोग स्रिंगार लिखेंगे आपको अधिक्तर क्या पूछता आप से केवल कहेगा स्रिंगार रसकी परिभाषा उदारन सहीत लिखिये और दो अंक हमसे ले जाईए तो यहां आपको केवल यही परिभाषा लिखनी है चाहे सन्योग आए चाहे विप्रलंब आए यानि बियोग आए चाहे सन्योग शरिंगार अभी हमने गाना सुनाया उसमें क्या हो रहा है नायक नाइका का मिलन हो रहा है क्या हो रहा है मिलन हो रहा है ठीक है नायक नाइका का जहां पे मिलन हो वो संयोग हो रहा है संयोग हो रहा है तो क्या है संयोग स्रिंगार है वहां संयोग स्रिंगार होता है जैसे कि बत्रस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए सौह करे भौहनी हसे दैन कहे नटी जाए नटी जाए नटी यहाँ पे है कि बत्रस अर्थात बातों के रस के लालच में लाल अर्थात गिरिधर स्री कृष्ण की मुरली लुकाए अर्थात छिपा कर राधाया गोपिकाएं रख देती है और जब मांगते हैं तो सौह करें कसम खाती हैं भौहन निहासे और आखों से हस्ती भी हैं देने को कहते हैं तो नटी जाए अर्थात मना कर देती हैं हम कहां लिये हैं आप मुझे ऐसे लगा हम कहां लिये हैं आपकी मुरली हां तो मुरलिया चुराई है उन्होंने और बातों के रस के लिए कि भाई जब बातें कैसे लडाएंगे यह अदा होती है बातें लडाने की बातें तभी लडा पाओगे आप किसी से बात लडानी है तो किसी कॉपी उठा के बस्ते पर रख लो ए मेरी कापी लो ने मैंने नहीं लिया है मेरी कापी तुम्हारी पास अरे लाओ लो लो ने यह लो पनी तुम्हारी यह तुम्हारी म तो यही है बतरस लालच बातों के रस के लालच में आकर रखे राधिका ने लाल अर्था स्रीकृष्ण की मुरली लुकाय के छिपकाय के रख ली अब जब कहते हैं मुरली लाओ यार तुम्ही रख जाएं हम कंडा रखें हम के समन बश्राइ तौन टॉड़क हों प्रें मुरवयं पतै रहु हैं कि हाँ मुरली आई नहीं निचुराई है तो देने को कहतें रेे दे दो यार तो कि नहीं हम मना कर देती मेरे पास मुरली नहीं है यहां क्या है नायक और नायका का मिलन हो रहा है प्रेम रस बरस रहा है रती इस्थाई भाव हो गया है ठीक है आस्रे यहां पर नायक है और आलंबन कौन है नायका है यानि राधा यहां पर आलंबन है यानि जिनकी वज़े से प्रेम उत्पन हो रहा है तो नायका के वज़े स तिर्षी नेत्र नेनों से मुस्कराना, अनुभाव क्या है? कटाक्ष करना, कटाक्ष मितलब तिर्ची तरुपर धाना, आलिंगन, गले मिलना, चुंबन, संचारी भाव क्या है? लज्जा है, हर्श है, चपलता है, यह संचारी भाव है. ठीक है विशेस बियोग सरंगार देखिएगा बियोग सरंगार है बिछड जाना बियोग सरंगार है ठीक है बिछड जाना क्या है बियोग सरंगार है यानि जहां पर नायक नायका के वियोग का वरण हो वहां पर विप्रलंब सरंगार या वियोग सरंगार होता है जो विप्र लंब संगार है वही क्या है वियोग स्रिंगार है ठीक है अच्छा अब वियोग स्रिंगार में क्या होता है कि नायक नाइका अलग हो जाते हैं ठीक और संयोग में नायक नाइका का मिलन होता है अब यहां पर देखिएगा कि है खाग म्राग है मधु कर स्रेनी तुम देखी सीता म्रग नैनी हे राम बिलाब कर रहे हैं सीता को रामण बाबा बनके उठा ले गया है बेक्षाम देही करके छल पूरवक रामण ले गया सीता को अब सीते सीते चिलाते हुए राम घूम रहे हैं बन बन भटक रहे हैं तो क्या करते की है खाग म्रग है मधु कर स्रेनी तुम देखी सीता म्रग नैनी बाइस आप किस से पूछते ना तो वहाँ ट्रैफिक है ना कोई पुलिस चवकी बनी है जंगलवा है राम है लक्षमड है लक्षमड दूसरी दिसा में है राम दूसरी दिसा में है राम कहते हैं कि हे पक्षियों हे म्रगों हे पश्वों हे मधुकर से भरी हुई स्रेनियों क्या तुमने मेरी सीता को देखा है जो म्रगनेनी है अर्थात जिसके हिर्णियों जैसी चाल और आखें है ऐसी सीता को तुमने देखा है यहाँ पर वियोग है परंतु स्रिंगार रस है म्रगनेनी सीता को कह दिया सुन्दरता बखान कर दी तो यहाँ पर स्रिंगार रस है वो भी बियोग स्रिंगार है इस्थाई भाव तो रती दोनों में रहेगा आस्रे यहाँ पर सीता है क्योंकि जो रती उत्पन होती है वो राम के मन में उत्पन होती है आलंबन यहाँ पर नहीं यहाँ पर आस्रे जो है राम है आस्रे कौन है आ आस्रह यहां पर राम है, आलंबन यहां पर सीता है, आलंबन मतलब जिसके कारण इस्थाई भावत्पन हो, तो सीता के कारण रती उत्पन हो रही ना राम के मन में, तो यहां पर राम आस्रह है और जिनके मन में उरत्वत्पन हो रही है, वो राम है, आलंबन कौन है, सीता है, उद्धीपन नायक राम की चेश्टाएं हैं जैसे विलाब करना, रूदन करना, रोना, अनुभाव क्या है? स्टम्भ है, स्वैद है, स्वरभंग है, मतलब इस्टम्भ माने, स्टेच्यू हो जाना, स्वैद माने, पसीना बहना, स्वरभंग मतलब आवाज न निकलना, संचा कि दूलाह स्रीरगुनाथ बने, समझो, विवा हो रहा है, शादी हो रही है, और सादी हो रही, तो मिलन है, मिलन है, तो संयोग स्रिंगार है, कि दूलाह स्रीरगुनाथ बने, दुलही सिय सुन्दर मंदीर माही, वो गावती गीत सबय मीली सुन्दरी बेद जुवा जूरी भाई साब मेरे साथ उदारन गाईए तभी आपको याद होगा रटा मार अब की बार रटा न मार हमरे साथ गाकेर कर ले नहीं आपार फिर से सपड़ो कि दूलाहा स्रीरगूनाथ बने मैं चाहता हूँ इसी क्लास में सब याद हो जाए बाद में होमवर्क न करना पड़े त भाई साब जब टाप निक्रोंगे तो का होगा आश्चर हो जाएगा अदबुद्र अस्कीनिस पत्ति होगी कि दूलाहा स्रीरगूनाथ बने दुलही सिय सुन्दर मंदिरो माही और गावती गीत सबै मिली सुन्दरी बेद जूआ जूरी विप्र पढ़ाही तो राम को रूप निहारत जान की कंगन के नग की पर छाही याते सबै सुधी भूली गई कर तेरी रही पल तारत नाही नायक राम है नायका सीता है बिवा हो रहा है मिलन हो रहा है स्रिंगार रस है स्रिंगार रस में उदारन लिखिएगा संयूग में लिखिएगा फिर कौन हो तुम वसंत के दूत या समझीगा कि कौन हो तुम वसंत के दूत बिरस पत जड में अतिस कुमार घंती मेरी में चपला की रेक तपन में शीतल मंद बयार स्रिंगार रस स्रधा आती है मनु से कहती है ठीक है समझीएगा आ नहीं मतलब मनु कहते हैं स्रधा से तो ये भी स्रिंगार रस है कि मेरे प्यारे नव जलद से कंज से नेत्रवाले जाके आए न मधुबन से और न भेजा संदेशा मेरो रोके प्रिय विराह में बावली हो रही हूं जाके मेरी सब दुख कथा शाम को तू सुना दे कहां से है पवन्दूतिका से है बियोग स्रिंगार है राधिका जी पवन्द से कहती है कि शाम को मेरी दुख सुना देना तो ये था स्रिंगार रस बढ़ते हैं अगले रस की और हाथ से रसाता भाया मजाएगा ठीक है इस तरह अगर हम चुप चुप कर आपस में प्रेम बढ़ाएंगे तो एक रोज तेरे डैडी अमरी शपुरी बन जाएंगे सब हड़ी पसड़ी तोड मुझे भिजवा देंगे वो जेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये ये का है मजा आया मजा है तो हासरस हो गया हसी आई तो हासरस हो गया समझो हासरस किसी की विक्रित समझो बिलकुल ध्यान सा समझना परिभासा परिभासा में ने एक नंबर की किसी की विक्रित वेशभूसा चेश्टा आदि को देखकर मन में उत्पन इस्थाई भाव विभाव, अनुभाव, विविचारी भाव आदि के द्वारा जब पुष्ट होता है तब हासरस की निश्पत्ति होती है कौनसा भाव? हास नामक इस्थाई भाव किसी की विक्रित वेशभूसा चेश्टा आदि को देखकर मन में उत्पन जब हास नामक इस्थाई भाव विभाव, अनुभाव, विवचारी भाव आदि के संयोग से पुष्ट होता है समझो, यहाँ पर वही लिखा है कि जेही दिसी बैठई नारद फूली तेही दिसी वहन बिलो की भूली तादिसी वहन बिलो की भूली अब नारद का मूह है एकदम बंधरिया वाला अब नारद सोच रहे है आज हमरे साथ होगा वरमाला हमरे पड़ेगी आज तो जिस दिसा में नारद तो सोच रहे है कि आपून तो बिस सुंदर है वर्ल्ड चैंपियन आदमी हीरो एकदम बैठे है हमसे सुंदर इस सभा में है ने क्योंकि बगवान विश्णू ने हमको वर्दान दिया है कि जाओ तुमको अपना रूप दे देंगे सुंदर सुंदर अब नारद तो ये नहीं समझ पा रहे है भया तब दरपन वरपन था नहीं है ना तो नारद ये नहीं समझ पा रहे है कि हुआ मेरे साथ क्या है नारद बैठे हैं है ना तो जिस जही दिस बैठाए नारद फूली नारद जिस दिसा में फूल कर बैठते हैं कि आप उन्हें क्या है बड़ा सुंदर है जही दिस बैठाए नारद फूली सोदिस तहिन बिलोकी भूली वो रानी जो हैं वो उस दिसा में बिलोकी माने देखी वो भूल कर भी उस दिसा में नहीं देखती ही कि यार ये मंकी ब्रेंड कहां से आ गया मुनी जी बार बार बहुत ब्याकुल होकर के बहुत अकुलार हैं और ये डाल क्यों नहीं रही वरमाला देखी दसा हरगन उसका ही हरगन माने हर माने शिवजी शिवजी के जो गण हैं शिवजी के जो दूत हैं इनकी ये इसी दसा देख के बड़ा हसते हैं आश रहे हैं क् आप समझिएगा इस्थाई भाव यहाँ पर आप लिखेंगे हास ठीक है हास इस्थाई भाव लिखना मत भूलना विभाव में आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव दो जरूर डालिएगा नारद मुनी यहाँ पर विभाव है आस्रे आलंबन है नारद मुनी, क्योंकि इन ही की वज़े से कौन हस रहा है हरगन मुसकाही, तो आस्रे कौन है हरगन, यानि हसी किसके हरदे में फूट रही है हरगन, यानि शिवजी के दूतों के, और किसकी वज़े से तो नारज की वज़े से तो नारद हो गया आलंबन, बिलक्ष चारी भावहर चपलता और चंचलता है ठीक है हाथ से हो गया कि बिंधे के बास याद कर जो देखो तीन चार उदारण हम दे रहे हैं जो आपको सरल लगे वो आप अपने कंठ में बिठा लो कंठ में मा सरस्ती की कृपा होगी मैं प्रार्थना करूँगा तुरंत आपके कंठ में सब विराजमान हो जाएगा लेकिन आप क्लास छोड़के कही नहीं जाना है एकड़म समा बंद चुकी है तो इस समा को बुझने मत देना इस समा बंद चुकी है तो एकड़म मेरे साथ मेरे सामने रूबरू हो ये सबसे लाष्ट में कमेंट पढ़ेंगे कोई समस्य लेकिन पहले समझो आज पांच रस होने वाले हैं दूसरा रस पढ़ा रहे हैं तीसरा चुथा और पांच वा बचा है सामान हिंदी वाला दो नमबर कम्पलीट हो जाएगा और जो साहितिक हिंदी वाले हैं ये तो कम्पलीट करेंगे अभी छे रस उनको और पढ़ाने है वो कल पढ़ाएंगे, वो complete करेंगे, ठीक है, समझिए, की बिंधे के बासी उदासी तापो ब्रत धारी महाबिनो नारी दुखारे, और गोतम ती तरी तूलसी, सो कथा सुनी भेमूनी ब्रंद सुखारे, होई है सिला सब चंद्र मुखी, परसे पद मंजूल कंज ती हारे, और कीन ही भली, रघुनाय कुजी करूना करी काननु को पगुधारे, बिंद्या चल के निवासी, तपो ब्रत धारी, महान जो तपो ब्रत धारी हैं, बिना नारी के दुखी है, काउन खाना बनाएगा, ब्रधा वस्थम काउन सेवा करेगा, है ना दुखी है, इसलिए दुखी है नारी के बिना, अच्छा, और गोतम ती यह, जब यह सुनते हैं कथा, कि राम ने अपने चरणों से एक पत्थर को नारी बना दिया, अहल्या को, अहल्या एक पत्थर थी, उसको जैसे ही राम के चरण लगे, वो पत्थर से एकड़म पत्नी बन गई, नारी बन गई, है ना, पत्नी नहीं, अब कहते हैं कि हुई हैं सिला सब चंद्रमुखी, अगर राम कहीं आ गए इधर तो जतना पत्थर है बिंध्याचल में तो सब पत्थर है परवत हैं सब, कहते हैं हुई हैं सिला, सिला माने पत्थर, सारे सिला चंद्रमुखी नारियां बन जाएंगे, परसे, पद, मंजुल, कंज तिहारे यानि चरण कमल अगर इधर आकर के राम ने इस पुर्ष कर दिये तो क्या हो जाएंगे क्या हो जाएंगे सारे पत्थर नारियां बन जाएंगे और अपनी तो क्या हो जाएगी बाई मोज कर दी मोज हो जाएगी समझो कि हसी हसी भाजें देखि दूला हादी गंबर के पाहुनी जे आवेही मा चल के उचा हमें संकर जी का बिवा है दूट सारे नाच रहें, आज मेरे बाप कि साधी है, संकर जी नाच रहें, संकर जी के साथ सारे दूट नाच रहें तो सीस पर गंगा हस है, तो सीस पर गंगा हस रही, तो हास ही को दंगाव है और नंगा के विवाह में स्यू जी के विवाव में हासरस का ही सारा दंगा होगा, तो यहाँ पर भी हासरस है, अब आता है करुणरस थोड़ा रोने की बारी है, यह तो हसे, अभी हसे हो, ठीक है, अभी हसे हो, तो समझ में आ गया होगा हासरस, एक बार फिर से परिभासा सुनिएगा, किसी की विक्रित बेशबूसा, चेश्टा आदी को देखकर, मन में उत्पन हास नाम के स्थाई भाव, जब विभाव अन भाव, विवचारी भाव, आदी के संयोग द्वारा पुष्ट होता है, तो हासरस की निश्पत्त होती है, उद इंगार रस में, आप कोई भी लिखेज़े, कहत नटत, रिज़त, खिज़त, मिलत, खिलत, लज़्यात, भरे भौन में करत है, ने नहीं सो बात, दो रस हो गए, तीसरे रस पे चलते हैं, ये हास के बाता है करून रस, ठीक है, हाँ समझे, जब इश्ट बिनास हो जाता है, बंद बियोग हो जाता है, कोई अपना बिछड़ जाए, कोई साथी बिछड़ जाए, किसी वस्तु जो हमसे चली गई है, पुनह नहीं मिलेगी, मिलने की आशा खतम, वहाँ करून रस होता है, परिबासा ये है, जब शोक नाम के स्थाई भाव, विभाव, अनभाव, उत्पन होता है, उस उत्पन छोब को करून रस कहते हैं, फिर से समझिए एक बार, इश्ट बिनास, बंद बियोग के कारण, पहले इतना लिखेगा, यहाँ पर मैं लिखके बता देता हूं, परिबासा यहाँ पढ़िए, पढ़िएगा, इश्ट बिनास, या बंद के कारण जब हर्दय में लिख लीजेगा या स्क्रीन सॉट लीजेगा उत्पन अब इसके बाद लिखेगा शोक नामक इस्थाई भाव विभाव अनुभाव संचारी भाव आधिके संयोग से करुण रस्की निस्पत्य होती है ठीक है उत्पन शोक नामक इस्थाई भाव विभाव अनुभाव संचारी भाव आधिके संयोग से करुण रस्की निस्पत्य होती है ठीक है ठीक इतनी बाद समझ में आई या ये अगर आपको सरल छोटा लग रहा तो ये याद कर लिजे कोई दिक्कत नहीं ये भी आपका माना जाएगा ठीक समझ ये अभी तो मुकुट बंधा था मात हुए कल ही हल्दी के हाथ अगमन्यू की मृत्यू हो चुकी है उनकी पत्नी विलाप कर रही है क्या कर रही है कि अभी तो मुकुट बंधा था मात हुए कल ही हल्दी के हाथ खुले भी न थे लाज के बोल, खुले भी न थे लाज के बोल, खुले थे चुम्बन शुन्य कपोल, अभी तो मुकुट बनधा था मात, हुए कल ही हल्दी के हाथ खुले भी न थे लाज के बोल, खुले थे चुम्बन शुन्य कपोल, हाए रुक गया यही संसार, बना सिन्दूर अनल अंगार, वात हत लतिका ये सुकुमार, पड़ी है छिन्नाधा अभी तो मुकुट बनधा था मात, हुए कल ही हल्दी के हाथ खुले भी न थे लाज के बोल, खुले भी न थे लाज के बोल, खुले थे चुम्बन शुन्य कपोल, हाए रुक गया यही संसार, बना सिन्दूर अनल अंगार, वात हत लतिका ये सुकुमार, पड़ी है छिन्नाधार समझ में आ गया होगा, याद भी हो गया होगा, इस थाई भावव यहाँ पर शोक है, और आश्रे कह सकते हैं, तो हमारे अभिमन्यू है, ठीक है? और यहाँ पर उद्दीपन आलंबन क्या है? आश्रे तो अभिमन्यू की पतनी है, आलंबन यहाँ पर अभिमन्यू है, जिनकी वजा से शोक उत्पन हो रहा है, और उद्दीपन है अभिमन्यू का अमरत शरीर, उद्दीपन मतलब और उद्दीप्त कर रहा है, और आश्रे अभिमन्यू की पतनी है अनुभाव सिर्प टकना है छिननाधार पड़े होना है संचारी भाव इसमरती विशाद प्रलाप विलाप ये क्या है ये संचारी भाव है छणभर को आते हैं चले जाते हैं प्रलाप विलाप ये सब चलता रहता है कि सोक भी कल रो वही सबरानी रूप सील गुन ज्ञान बखानी करही बिलाप अनेक प्रकारा गिरही भूमी तल बारही बारा सोक भी कल रो वही सबरानी रूप सील गुन ज्ञान बखानी करही बिलाप अनेक प्रकारा गिरही भूमी तल बारही बारा गिरही भूमी तल बारही बार दशरत का मृत शरीर है दशरत का शव पड़ा हुआ है तीनो रानिया विलाप कर रही है सोक से व्याकुल होकर के सोक बिकल रो वही सबरानी सोक से व्याकुल होकर के समस्त रानिया क्या कर रही है रो रही है और करही विलाप अनेक परकारानेक परकार से विलाप कर रही कोई गुण का बखान करती हुई रो रही हमारे राजा दस रतों के मालिक थे इतने यशशवी थे इनके कोई दुखी नहीं था हमें दुखी करके चले गए आहा मैं क्या करूंगी रो रहे हैं गिरही भूमितल बा बार-बार सिर्पटक रही हैं, जमीन पर धराशाई हो जाती हैं, गिर जाती हैं, ठीक, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अगर हम बात करें, आस्रह की, तो तीनों रानिया हैं, और सभा, शोक सभा और तीनु रानिया आसरे हैं आलंबन दशरत का अमर्त शरीर है और उद्दीपन दशरत का अमर्त शरीर है आलंबन उद्दशरत का शव है ठीक है दशरत है केवल ठीक मड़ी खोए भुजंग सी जननी ये सारे उदान सरल वाले इसलिए दे रहें ताकि आपको याद हो जाएं कि मड़ी खोए भुजंग सी जननी फनसा पटक रही थी सीस अंधी आज बना कर मुझे को कि आन्याय तुमने जग दीस स्रमण कुमार का निधन होता है स्रमण कुमार को राजा दश्रत बान मारते हैं और जैसे मड़ी खोए जैसे एक भुजंग जिस सर्प जैसे एक सर्प एक नागिनी की मड़ी खो जाए और अपना फन पटक पटक कर प्रान त्याग देती है उसी प्रकार श्रवण की माता अपना सिर पटक रही थी और और भगवान से प्रार्थना कर रही थी भगवान को यह धन्यवाद दे रही थी कि आज तुमने अंधी बनाकर मुझको बड़ा न्याय किया नहीं तो आज मैं मुझे अपने बेटे का अमरत सरीर देखना पड़ता तो यह था अब यहाँ पर देखें तीसरा अउदान है यह भी शोक करुणरस है कि जथा पंख बिनू खग अति दीना मड़ी बिनू फन करीवर करीना असमाम जीवान बंधू बिन तो ही जो जड़ दैवो जियाव ही मोही जिस प्रकार जथा पंख बिनू खग अति दीना जिस प्रकार पंखों के बिना एक पक्षी बहुत दीन हीन होता है और मड़ी बिनू फन और एक जैसे मड़ी से हीन कोई सर्प हो और करीवर कर हीना जैसे एक हाथी सूड हीन कोई हाथी हो ऐसा ही मेरा जीवन हो जाएगा अगर ये जड़ देवता मुझे जीवित रखेगा जैसे पक्षी परहीन पक्षी हो, जैसे फन हीन, जैसे मणी हीन सर्प हो, जैसे सूड हीन हाथी हो, उसी प्रकार तुम्हारे बिना मेरा जीवन भी ऐसा ही हो जाएगा, ठीक है, अगर ये जड़ दैव, ये जड़ भाग गी, ये जड़ विधाता मुझे जीवित रख, राम ब पिताओ देदो, मेरे तो हाई नहीं, तो बीरस में क्या करेंगे आप, कि बारा बरस लह कूकूर जीवाए, आव दस ग्यारा जी ऐस यार, बरस अठारा छात्री जीवे, आगे जीवे को दुदकार, खट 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 तेगा, बौलाई बौलाई चपक चपक तलवार, तीकटि लठा गिराय यसार फिया, उघन चलाय लुहार अनक्यार, ये था आलहा, बैसा बीरस में पूरा आलहा है, पूरा आलहा लगबग बीरस पे ही है, परमाल रासो जगनिक का लिखा हुआ है, परमाल रासो बीरस आ गया, बीरस का नाम सुनते ही, हम सब को अंदर जोस जाता है, बहुत जबर्दसाजी चातुरंग सैन, अंग में उमंग भरी, सरजा चिवाजी जंग जीतन चलत हैं, और भूसन भनत नाद बिहद नगारन के, नदी नद मद गैबरन के रलत हैं, आयल फायल खायल बायल, खलक में गयल गयल, गजन की ठैल पैल सैल उसलत हैं, और तारा सो तरा निधु, धारा सो लगत जीमी, ठारा पर पारा पारा वारियों हलत हैं, ये है बीरस, समझे, कि युद्ध अत्वा कठिन कार्य को करने के लिए, रिदय में नहित उत्साह नामक इस्थाई भाव के जागरत होने के प्रभाव सुरूप वीरस की निस्पत्ति हो क्या कहते हैं, कि युद्ध अत्वा कठिन कार्य को करने के लिए, रिदय में नहित उत्साह नामक इस्थाई भाव के जागरत होने के प्रभाव सुरूप, जो भाव उत्पन होता है, उसे बीरस कहते हैं, याद कर लो, जब उत्साह नामक इस्थाई भाव, विभाव, के द्वारा पुष्ट होता है तब बीरस की निस्पत्य होती है और इरहा उदारन क्या रहा कि साजिचा तुरंग सैन वंग में उमंग हरी सरजा सिवाजी जंग जीतन चलत हैं और भूसन भनत नाद बीहद नगारन के नदीनद मद गैबरन के रलत हैं ठीक तो यहां पर आप क है नायक वीर शिवाजी ठीक है ठीक है शिवाजी है आलंबन है शत्रू शत्रू की वजेल से उस्सा है कि आज मार देंगे सुसरा को कुछ हो हो जाए अव अनुभाव क्या है रोमांच और अंग इस्पुरण अंग इस्पुरण मतलब जब बहुत गुस्सा होता तो थर्थ कपीर सरीर होता है भुजाएं फड़कने लगती हैं गाल भिठराने लगते हैं तो क्या होता है युद्ध की बातें उद्धीपन विभाव हैं युद्ध के नगाडे युद्ध के बाजे यहां पर बाते नहीं युद्ध के बाजे युद्ध के बाजे उद्धीपन होते ह युद्ध में बाजा क्यों बजा जाता था, इसलिए कि उत्साह बढ़े, संचारी भाव आवेगहर्स रोमान चकता है, आए होंगे यदि भरत कुमतिवश्वन में, अब लक्षमण बोल रहे हैं, जब भरत को आते देख रहे हैं, कोई कहता है, भरत आ रहा है, युद्ध रिया है मन में, उनको इस शर का लक्ष चुनूंगा अक्षन में, प्रतिशेद आपका भीन सुनूंगा रण में, रण की बात आ गई, कि भीर तुम बढ़े चलो, भीर तुम बढ़े चलो, सामने पहाड हो, सिंग की दहाड हो, सिंग की दहाड हो, भीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो ये क्या है ये हाँ तुमे ध्वजा रहे बाल दल सजा रहे धज कभी जुके नहीं दल कभी रुके नहीं वीर तुम बढ़े चलो सामने पहार हो सिंग की दहार हो तुम निडर डरो नहीं तुम निडर डटो वहीं भीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, यह क्या है यह बिरस, मैं सत्य कहता हूं सक्खे सुकुमार मत जानो मुझे या मुराज से भी युद्ध कर प्रस्तुत सदा मानो मुझे, यह क्या है युद्ध में डरता नहीं ये था आपका वीरस वीरस में समझ में आया जब सानावा के स्थाई भाव भाव वेवचारी भाववादी के दौरा पुश्ट होता है तो वीरस की निस्पतों होती है युद्धादी का वरणन सुन करके देख करके ठीक है, सांत रस में बड़ा सांत मामला है, सांत रस समझेगा सांत का इस्थाई भाव होता है निर्वेद, ठीक है, क्या होता है, सांत का जो इस्थाई भाव है, इसका इस्थाई भाव क्या होता है, निर्वेद होता है, ठीक है, निर्वेद का मतलब यह होता है कि दुनिया स नहीं मेरे काम की नहीं वैसा कुछ हो काम का नहीं है शांतरस यहां पर आ गया समझे सामानने हिंदी वालों सहितिक हिंदी वालों ग्यान की प्राप्ति अत्वा संसार से वैराग्य होनी के पस्चात जब मनुष्य को न सुख दुख और न किसी से द्वेश राग होता है तो ऐ ऐसी स्थिती में मन में उठा विभाव शांतरस कहलाता है इस्थाई भाव इसका निर्वेद होता है या ऐसे लिखिएगा जब निर्वेद रामक इस्थाई भाव विभाव अनुभाव विवचारी भाव वादी के द्वारा पुष्ट होता है तब शांतरस की निश्पति ह ठीक है? जैसे तपस्वी क्यों हो इतने कलांत वेदवना का यह कैसा वेग आह तुम कितने अधिक हताश? बताओ यह कैसा उद्वेग आह तुम? तो यह क्या हो गया? इसमें शान्तरस है. उद्विग्न है मनुौ. मनु को समझाती है स्रद्धा क्यों इतने दुखी हो क्यों प परदय यहां से संसार से वूप चुका है। परदय यहां से संसार से वूप चुका है। यहां पर भी क्या है निर्वेद है स्थाई भाओ रस है यहां पर शांत। जैसे यह संसार कगद की पुडिया बूद परे घूली जाना है भाईया रामी चलो दे सवाबिराना है। यह भी क्या है सांतरस इसमें है ठीक है क्या है सांतरस है। संतो भाई आई ज्यान की आंधीरे भ्रम की टाटी सब उडानी माया रहे न बांधीरे। दूचिते की दोए थुनी गिरानी मोह बली डाटूटा त्रिसना छानी परी घर उपर कुबुद का भांडा फूटा संतो भाई आई ज्यान की आंधीरे। हमारे साथ बहुत बच्चे जुड़े हुए हैं और ये पांचों रस आपको मैंने पढ़ा दिये हैं जब अरदस क्लास लगी होगी आपको पीडियाप चाहिए 26-28 नंबर पे करम संक्या पे लगे होंगे आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आप वहां से डाउनलोड कर लेना 26-28 पे लगे होंगे ठीक है जो करम संक्या 26 पे होंगे मैं अभी अपडेट कर देता हूँ डिस्क्रिप्शन में लिंक वहां से आप जुरूर डाउनलोड कर लीजिएगा अच्छा तो बताएं भाई मजा आ गया इंकम टैक्स भाईया सेयों जी दिपा करने वाला कोई जिन्दगी चाहता है जैसे हम तुमें चाहते हैं से कौन सारस है फटा फटा कमेंड करो हाँ अच्छा अमरीज पूरी वाला cuna दीजिए अच्छा अमरीज पूरी वालम क्या है कि मुस्किल है अपना मेल प्रिये यह प्यार नहीं है खेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये कि तुम धाबे के धाचे जैसा तुम पांच सितारा होटल हो मैं महुए का देशी धर्रा तुम मैं डावल की बोतल हो इस तरह अगर हम छुप छुप कर आपस में प्रेम बढ़ाएंगे तो एक रोज तेरे डैडी अमरी सपूरी बन जाएंगे सब हड़ी पसली तोड मुझे बिजवा देंगे फिर जेल प्रिये मुश्किल है अपना मेल प्रिये ये प्यार नहीं है खेल प्रिये है ना हाँ बिल्कुल वो संयोक स्रिंगार का था ठीक है चलिए दिपांसु है सत्यवान जी है समीर कूल जी है अच्छा अरुन कुमार जी है हजारी प्रसाद वेदी का पीडिये फचा अपडेट कर देंगे कहे परिसान हो है ना सिवंप्रजापती है पीति गुर्ड है और नगेंदर मुस्रा जी है रेनु जी है अमन है और भाई काउन सिंग है मोनू सिंग है राजू यादोओ है फातिमा जी है आर्थarms nex यऺस निगम जी है परीतम पटेल जी है दीव शिखा यादोओ जी है है ना चलिए स्कुटनी रिजल्ट भाई साब अपने कॉलेज से देखो स्कुटनी रिजल्ट जन्हों ने स्कुटनी डाली थी कॉलेज में जाईए हो सकता उनकी लॉग इन पे आपके अंकाये हो कि बढ़े हैं कि घटे हैं तो आप उनसे संपर किजे अपने उनसे प्रिंसिपल से नेटवर्क प्रॉब्लम यहां से नहीं है अंकीत जी बिल्कुल देखो कल भी आईएगा आप साम आठ बजे मज़ा आने वाला है भले ही आपका सिलेबस नो हो कल साहितिक हिंदी का है लेकिन सामान हिंदी वाले भी जरूर देखिएगा मज़ा आने वाला है कल तो और अच्छे अच्छे रस हमारे साथ है ठीक भाई चलिए भाई सेयर कर दो आप लोगों का यह करतब यह है कि भाई निशल्क क्लासेज हैं कोई सुल्क नहीं है तो थोड़ी सी मेहनत आप मेरी लिए कर दो अपने कलास में बता दो अपने पास पडोस में जो आपके बच्चे मतलब साथ ही हो इंटर में हो, हाई स्कूल में हो 9, 10, 11, 12 हिंदी, संस्कृत और मॉडल पेपर हर विसाय के लिए बता दो भाई साथ ये वाला ग्यान सिंदू कोचिंग क्लासेज है और उन्हें सर पढ़ाते हैं वो जा के चैनल सब्सक्राइब कर लो और देखो वहाँ पर टेलीग्राम भी जोईन कर लो ग्यान सिंदू कोचिंग क्लासेज के नाम से तो बड़ा लाव मिलने वाला है हम बताएं आपको कि आप फरवरी में 16 फरवरी आधी फरवरी में एक्जाम होंगे 16 नहीं आधी फरवरी में 16, 17, 18, 20 मतलब फरवरी में ही एक्जाम होंगे अगर कोई मतलब दिक्कत नहीं हुई तो फरवरी में आप फरवरी तक जानते हो कितना मजबूत होंगे, आपके 95 प्लस आप फुल कॉन्फिडेंस के साथ जाएंगे एक्जाम देने, ये मेरा वादा है